नमस्कार दोस्तों जैपी स्टेनोगराफी यूटूब चैनल पर आपका स्वागत है ये डिक्टेशन अस्सी सब्द परति मिनट का होगा जोकी साथ मिनट तक बोला जाएगा जन सत्ता से लिया गया है दस सकिंद बाद स्टार्ट किया जाएगा दोस्तों अगर आप चैनल प बठिंडा सैन्य ठिकाने में हुई गोली बारी और उसके बाद एक संतरी की कथित खुदकुसी को लेकर वहां की सुरक्षा विवस्ता पर स्वाभाविक ही सवाल उठ रहे हैं ये हैं देश के सबसे बड़े सैन्य ठिकानों में से एक हैं ये हैं इसलिए भी सवेदन सील है की बिलकुल पाकिस्तान की सीमा से लगा हैं और यहां तेनाद सैनिक सदा अभियान के लिए तैयार रखे जाते हैं जाहिर हैं वहां की सुरक्षा को लेकर खासी चोकसी बढ़ती जाती हैं ऐसे में अगर दो अग्याद लोग उस सैन्य ठिकाने के भीतर गुस कर सो रहे चार जवानों को गोलियों से भून डालते हैं तो चिन्ता स्वाभाविक हैं हाना की अभी तक गटना की असली वजह हैं ठीक ठीक पता नहीं चल सकी हैं मगर अधिकारियों का कहना है कि सैनिकों की आपसी रंजिस के चलते यह हैं गटना गटी गटना से दो दिन पहले एक इंसास राइफल और अठाइस कार्तुस चोरी चले गए थे इस गटना में उसी राइफल के इस्तेमाल की आसंग का जताई जा रही हैं हालां कि वह चोरी गई राइफल गटना के बाद बरामद कर ली गई हैं इस गटना की असल वजहें जाच के बाद पता चलब जाएगी मगर वहां की सुरुक्सा से जुड़े सवाल सायद अनुत्रित ही रहेंगे इस गटना के अगले ही दिन एक संत्री की सिर में गोली लगने से मोत हो गई जिसे खुदकुसी बताया जा रहा है दोनों गटनाओं के आपस में जुड़े होने से इनकार किया जा रहा है मगर कथित खुदकुसी की गटना भी संद है और सवालों से परे नहीं है सेन्य चावनियों में बहरी लोगों का परवेश आसान नहीं होता पुखता जाज के बाद ही वे परवेश कर सकते हैं इसलिए इस तर्क को सिरे से खारिज नहीं किया जा सकता की चार जवानों की हत्या करने वाले सेना के भीतर के ही लोग थे मगर यह समझना थोड़ा कठिन हैं कि वे कैसे नकाब पहन कर आए और वारदात को अंजाम देने के बाद बड़ी आसानी से निकल भागे चावनियों में सेना की टुकडियां किसी वरिष्ट अधिकारी की निगरानी में रहती हैं जगहें जगहें आंत्रिक सुरुकसा के इंतिजाम होते हैं निगरानी चोकियां बनी होती हैं बठिंडा में इसे लेकर अधिक ही चोकसी की उमीद की जाती हैं फिर कैसे दो नकाब पोस राइफल और कुलहारी लेकर बोजनाले वाले इलाके में पहुँचे और चार जवानों को मारने में कामियाब रहे कैसे उन पर सुरुकसा में तेनात किसी सिपाही की नजर नहीं पड़ी या फिर जब गोलियां चली तब भी कोई सक्रिय क्यों नहीं हुआ इस गटना को मामूली चूक या आपसी वेमनस से बता कर हलके में नहीं लिया जा सकता अगर कुछ सेनिकों की आपस में रंजिस थी तो उसके बारे में उनके अधिकारियों को जानकारी कैसे नहीं थी फिर उन लोगों की पहचान करने और उनहें तलासने में इतना वक्त कैसे लगा यहें गटना बड़े सातिराना डंग से अंजाम दी गई ऐसे लोग सेना के लिए किसी भी रूप में उचित नहीं माने जा सकते सिपाहियों के बीच ऐसी आपसी रंजिस जो खुरेंजी तक पहुँच जाए सेना के अनुसासन पर सवाल खड़े करती है फिर उस संत्री की मानशिक स्थती का अंदाजा कैसे नहीं लगाया जा सका जिसने पहरा देते हुए खुद को गोली मार ले इन दोनों गटनाओं से यही रेखांकित हुआ है कि बठिंडा सेन्य ठिकाने में सब कुछ ठीक नहीं है फिर यह भी कि सेनिकों की मानशिक स्थती का आंकलन करने के लिए जो सुजाव दिये गए थे उनका सही डंग से पालन नहीं हो रहा है बिवल नहीं है Is towell दोस्तों इस डिटेसन का प्रिडिव निंग मौझेल है आप वहांसे êtsजा कि डाउनट कर सकते हैं साथ ही यह डिक्लेशन और इसका पीडियव वर्चैप गूर्पर भी सेयर कह जाता है जिसका लिए डिस्क्रिप्सरीन मौझे आप जोन कर सकते हैं दोस तो अग डिक्टेशन अच्छा लगे पसंद आये तो लाइक, शेर, कमेंट जरूर करें थैंक यू